राजस्थान कांग्रेस में लंबे समय से चली आ रही आपसी खींचतान पर लगाम लग सकती है। आज दिल्ली में हुई कांग्रेस की अहम बैठक में चार बड़े फैसलों पर सहमति बनी है। इसमें फैसला लिया गया है कि राजस्थान में होने जा रहे विधानसभा चुनाव में कांग्रेस का कोई मुख्यमंत्री फेस नहीं होगा। कैसे राजस्थान में कांग्रेस की नैया होगी पार, देखते हैं स्पेशल रिपोर्ट अंदर की बात में।
राजस्थान में विधानसभा चुनाव को देखते हुए दिल्ली में कांग्रेस मुख्यालय पर पार्टी नेताओं की महत्वपूर्ण बैठक हुई। नेताओं ने आगामी विधानसभा चुनाव की रणनीति तय करने को लेकर विस्तार से चर्चा की। इस बैठक में कांग्रेस पार्टी ने निर्णय लिया कि विधानसभा चुनाव में सीएम चेहरे का ऐलान नहीं किया जाएगा। बिना सीएम फेस के ही पार्टी एकजुट होकर चुनाव लड़ेगी। यह भी तय किया गया कि सितंबर तक राजस्थान विधानसभा चुनाव के लिए सभी उम्मीदवारों का पार्टी ऐलान कर देगी। हालांकि इस बैठक में सचिन पायलट की भूमिका पर कोई फैसला नहीं हुआ। कांग्रेस की बैठक में इन चार बड़े फैसलों पर सहमति बनी। एक, राजस्थान में कांग्रेस का कोई मुख्यमंत्री फेस नहीं होगा, पार्टी मिलकर चुनाव लड़ेगी। दो, राजस्थान लोक सेवा आयोग के सदस्य की नियुक्ति के लिए नियम बनेंगे, पेपर लीक पर विधानसभा में कानून आएगा। तीन, राजस्थान में इस बार टिकट के लिए कांग्रेस प्रत्याशियों का चयन सितंबर से पहले सप्ताह में कर दिया जाएगा। चार, पार्टी में कोई बयानबाजी अब नहीं होगी। सरकार के प्रचार के साथ साथ पार्टी का प्रचार अभियान शुरू होगा। इस बैठक में प्रदेश प्रभारी Sukhjinder Singh Randhawa, PCC chief Govind Singh Dotasra, Sachin Pilot, speaker CP Joshi, Bhanwar Jitendra Singh के अलावा राज्य के 9 मंत्रियों ने हिस्सा लिया। Bureau report, GST.
Maharashtra के सत्तारूढ़ गठबंधन में अजित पवार की एंट्री ने एकनाथ शिंदे की शिवसेना में हलचल मचा दी है। यही वजह है कि महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे बुधवार को काफी बिजी दिख रहे थे, क्योंकि अजित की एंट्री से उड़ गई एकनाथ शिंदे की नींद। देखते हैं रिपोर्ट अंदर की बात में।
महाराष्ट्र के सत्तारूढ़ गठबंधन में अजित पवार की एंट्री ने एकनाथ शिंदे की शिवसेना में हलचल मचा दी है। यही वजह है कि महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे काफी बिजी दिखे। क्या अजित की एंट्री से एकनाथ शिंदे दुखी है, पर क्या वो महाआघाड़ी में जाएंगे, इस पर मंथन किया गया। महाराष्ट्र में एनसीपी के पतन के बाद अजित पवार के सरकार में शामिल होने के बाद महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने अपने विकल्पों पर विचार करना शुरू कर दिया। शिंदे को डर है कि अजित पवार की वजह से उनकी पार्टी में बगावत हो जाएगी। ऐसी स्थिति न बने इसलिए उन्होंने अपने विधायकों की बैठक बुलाई है, जिसमें आगे की रणनीति तय की जाएगी। शिवसेना सूत्रों का दावा है कि अजित पवार के पास पर्याप्त विधायक नहीं होने की स्थिति में शिंदे इंतजार करो और देखो की नीति अपनाएंगे।
शिवसेना का एक वर्ग भी महाविकास अघाड़ी में शामिल होने के विकल्प के पक्ष में है, क्योंकि उन्हें लगता है कि अगर अजित को पर्याप्त विधायक मिल गए तो भाजपा शिंदे को किनारे कर देगी। उस स्थिति में शिवसेना विधायकों की स्थिति धोबी का कुत्ता न घर का न घाट का जैसी होगी। ऐसा होने से पहले शिवसेना विधायक शिंदे पर शरद पवार और कांग्रेस से चर्चा करने का दबाव बना रहे हैं। Bureau report, GSTV.
Modi cabinet में फेरबदल की अटकलों के बीच केंद्रीय मंत्री बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा से मिल रहे हैं। हालांकि पार्टी ने इसको लेकर आधिकारिक तौर पर कुछ नहीं कहा। अब कौन से मंत्री छोड़ेंगे पद, क्या होगी रणनीति, देखते हैं रिपोर्ट अंदर की बात में।
बीजेपी में कई दिनों से मैराथन बैठक चल रही है। इसको लेकर कयास लगाए जा रहे हैं कि मंत्रिपरिषद और पार्टी संगठन में कई फेरबदल हो सकते हैं। बीजेपी के नए तेलंगाना प्रदेश अध्यक्ष जी किशन रेड्डी मोदी कैबिनेट से इस्तीफा देंगे। नवंबर में तेलंगाना विधानसभा चुनाव पर ध्यान केंद्रित करने के लिए रेड्डी इस्तीफा देंगे। मोदी सरकार में सांस्कृतिक मामलों के मंत्री रेड्डी कैबिनेट बैठक में भी शामिल नहीं हुए, इसलिए उनके इस्तीफे की चर्चा जोरों पर है। बीजेपी के सूत्रों का दावा है कि मध्य प्रदेश में भी प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा की जगह प्रहलाद पटेल या ज्योतिरादित्य सिंधिया को प्रदेश अध्यक्ष बनाया जाएगा। प्रहलाद पटेल और ज्योतिरादित्य सिंधिया ने गुरुवार को राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से मुलाकात की। इस बैठक में नड्डा ने दोनों को मंत्री पद छोड़कर चुनावी मोर्चे पर उतरने के लिए तैयार रहने को कहा है। प्रहलाद पटेल और ज्योतिरादित्य सिंधिया में से किसे अध्यक्ष पद दिया जाएगा, इसका फैसला नरेंद्र मोदी और अमित शाह करेंगे। लेकिन मध्य प्रदेश में बीजेपी को जीत दिलाने की जिम्मेदारी प्रहलाद पटेल और ज्योतिरादित्य सिंधिया दोनों को सौंपी जाएगी। Bureau report, GSTV.
Bollywood की जानी मानी एक्टर नम्रता शिरोडकर ने कई हिंदी और साउथ फिल्मों में काम किया है। हालांकि महेश बाबू से शादी करने के बाद उन्होंने एक्टिंग छोड़ दी थी। क्या थी वजह जिसके कारण नम्रता को छोड़नी पड़ी एक्टिंग, देखते हैं बॉलीवुड रिपोर्ट अंदर की बात में।
एक्ट्रेस नम्रता शिरोडकर की शादी साउथ के सुपरस्टार महेश बाबू संग हुई है। दोनों अपनी शादीशुदा जिंदगी में काफी खुश है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि नम्रता ने आखिर एक्टिंग करियर बीच में ही क्यों छोड़ दिया? उन्होंने खुद इसका खुलासा किया था। एक निजी चैनल को दिए एक इंटरव्यू में नम्रता ने बताया, हम बहुत क्लियर थे कि हम शादी के बाद सबसे पहले एक अपार्टमेंट में रहेंगे, क्योंकि मैं मुंबई से थी, इसलिए वो मेरे साथ एक अपार्टमेंट में रहने लगे। मेरी शर्त थी कि अगर मैं हैदराबाद आऊंगी तो एक अपार्टमेंट में रहूंगी। वो भी क्लियर थे कि वो नहीं चाहते थे कि मैं काम करूं। नम्रता को आखिरी बार 2004 में फिल्म इंसाफ the justice में देखा गया। इसी साल उन्हें ब्राइट एंड प्रोड्यूस्ड में देखा गया था उन्होंने कहा, महेश बहुत क्लियर थे कि उन्हें नॉन वर्किंग वाइफ चाहिए थी। अगर मैं किसी ऑफिस में भी काम कर रही होती तो भी वो मुझे काम छोड़ने के लिए कहते। Bureau report, GSTV.